चलिए इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं ISL Season 8 के मैच नंबर 44 और 45 के बारे में। दोनों ही मैच कंप्लीट हो चुका है, दोनों मैचों का ही रिव्यू आज मैं एक ही वीडियो में आपको देने जा रहा हूं। कल 44 वाला मैच हुआ था ATK Mohun Bagan versus FC Goa, जहां पर ATK Mohun Bagan ने बहुत ही दमदार तरीके से जीत हासिल किया था, एकदम डोमिनेंट तरीके से जीत हासिल किया था। और दूसरा जो मैच है मैच नंबर 45 आज हो चुका है, हो रहा था चेन्नई एफसी के साथ बेंगलुरु एफसी का, और यहाँ पर बेंगलुरु एफसी ने अपना जीत दर्ज किया है बहुत सारा मैच खेलने के बाद इस सीजन में। दो नंबर जीत उनके नाम आया है, पहले मैच पे जीता था, उसके बाद फिर से उनको आज के मैच पे जीत मिला है चेन्नई एफसी के खिलाफ, एक साउथर्न डर्बी था। चलिए हम पहले मैच नंबर 44 के बारे में एक बार बातचीत कर लेते हैं। तो मैच नंबर 44 का स्कोर लाइन था भाई 2-1, ATK Mohun Bagan ने दो गोल लगाया था और FC Goa ने एक गोल लगाया था। मैच बहुत ही अच्छा रहा है एटीके के नज़रिया से, ATK Mohun Bagan के नज़रिया से। और लिस्टन कोलासन भाई 23 मिनट पर पहला गोल दागा था और जो गोल था भाई वो बहुत ही उम्दा था, बहुत ही अच्छा उनका फिनिश था, आउटसाइड the box shot था, लॉन्ग डिस्टेंस से लॉन्ग रेंज शॉट उन्होंने लगाया था और क्या स्पीड था भाई, यहाँ पर एकदम सभी को छक्का दिया था। शायद देवेंद्र मुनगांवकर गोल लाइन में खड़ा होकर बॉल को रोकने की कोशिश किया था, लेकिन उनको मौका नहीं मिला और धीरज सिंह को भी भाई पूरी तरीके से यहाँ पर बॉल छक्का दिया था। लिस्टन कोलासो का शॉट माना जा रहा है Football के हिस्ट्री में कि सिक्स्थ फास्टेस्ट गोल है, एक सौ इक्यासी किलोमीटर पर आवर गति से एक गोल को फिनिश किया था यहाँ पर लिस्टन कोलासो, जो कि सिक्स स्पीडिएस्ट गोल माना जा रहा है Football के इतिहास में। और उसके बाद रॉय कृष्णा ने भी भाई हाफ टाइम के बाद एक गोल लगाया था 56 मिनट पर, उनका भी फिनिश बहुत ही उम्दा और तगड़ा था। और उसके बाद एक बदले में गोल आया था जॉर्ज ओर्टिज से, जो कि FC Goa का खिलाड़ी है। 81 मिनट पर यहाँ पर अमरिंदर का गलती था भाई, अमरिंदर ने अच्छी तरीके से कलेक्ट नहीं किया था ATK Mohun Bagan के गोलकीपर ने, और जिसके चलते यहाँ पर ATK Mohun Bagan को एक गोल कॉन्सिड करना पड़ा, नहीं तो भाई यहाँ पर क्लीन सीट आ जाता उनके पास। ऑर्टिज ने सिर्फ शॉट लगाया था, शॉट में उतना कुछ अच्छा दम नहीं था, शॉट ऑन टारगेट था, लेकिन यहाँ पर मिस किया है, पकड़ नहीं पाया है अमरिंदर। इनका फॉर्म बहुत ही बेकार चल रहा है, यहाँ पर कोई दूसरा ऑप्शन उनको यूज करना चाहिए। हालांकि अमरिंदर के एबिलिटी पर कोई संदेह नहीं है, लेकिन वो अभी भाई फॉर्म से नहीं जा रहा है, अपने फॉर्म को उनको पकड़ना पड़ेगा, तभी भाई ATK Mohun Bagan डिफेंसिवली और भी ज़्यादा मजबूती पकड़ पाएगा। गोलकीपर के यहाँ पर और भी अच्छा करना होगा। दूसरी तरफ FC Goa एक नया सेटअप के साथ खेल रहा है। एडू विद्या भी भाई अवेलेबल नहीं था, सुनाई दे रहा है कि वो ला लीगा 2 में जा सकता है, सेकंड डिवीज़न में जा सकता है, इस तरीके का रूमर आए थे। लेकिन लास्ट जो मैच उन्होंने नहीं खेला था ATK Mohun Bagan के खिलाफ, वो फूड पॉइजनिंग के चलते कुछ खिलाड़ी को भाई फूड पॉइजनिंग हो गया है और इसीलिए एडू विद्या यहाँ पर अवेलेबल नहीं था, लेकिन नेक्स्ट मैच से शायद अवेलेबल हो जाएगा FC गोवा के लिए। लेकिन ATK Mohun Bagan ने बहुत ही दमदार परफॉर्मेंस किया है इस मैच पे। अटैकिंगली बहुत ही ज़्यादा अच्छा सेटअप उनका नज़र आया है, डिफेंसिवली बहुत ही अच्छा खेला है। थ्री आने के बाद बहुत ही स्टेबल नज़र आ रहा है यहाँ पर ATK Mohun Bagan के डिफेंसिव लाइन। तो कुछ इस तरीके का ही कहानी था इस मैच का। और आप लोग अगर चाहते हो तो भाई हाईलाइट जाकर देख सकते हो, आपको हॉटस्टार पर मिल जाएगा। चलिए आज के मैच के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि मैच नंबर 45 हो चुका है, चेन्नई एफसी वर्सेस बेंगलुरु एफसी। इस मैच का स्कोर लाइन था टू फोर। चेन्नई एफसी ने दो गोल लगाया था, बेंगलुरु एफसी ने जवाब में चार गोल लगा दिया था। पहला गोल आया था चेन्नई एफसी की तरफ से ही चार मिनट के अंदर मुरजाएब के पैर से। मुरजाएब ने एक ज़बरदस्त गोल लगाए थे यहाँ पर चार मिनट में। उसके बाद दूसरा गोल आया था बेंगलुरु एफसी की तरफ से, एक पेनाल्टी शॉट लिया था क्लिटन सिल्वा ने, जेरी ने बॉक्स के अंदर हैंडबॉल कर दिया था, डिफेंडर जेरी की मैं बात कर रहा हूँ, जिसके चलते यहाँ पर एक पेनल्टी कंसीड कर बैठा चेन्नई एफसी 39 मिनट पर, और उसको कन्वर्ट किया था क्लिटन सिल्वा ने बेंगलुरु एफसी की तरफ से। उसके बाद एक और गोल आ गया था बेंगलुरु एफसी की तरफ से। पहले बढ़ा था यहाँ पर चेन्नई एफसी ने लिया था पहले हाफ में ही, लेकिन जो इनका अंत हुआ है भाई बहुत ही ख़राब हुआ है, क्योंकि सेकेंड हाफ स्टार्ट होने से पहले पहले हाफ में ही दो गोल लगा दिया था बेंगलुरु एफसी। थर्टी फोर्टी थ्री मिनट पर एक और गोल आया था, एलन कॉस्टर ने लगाया था बेंगलुरु एफसी के लिए सेट पीस में। उसके बाद भाई नेक्स्ट जब सेकंड हाफ स्टार्ट हुआ वहां पर बहुत जल्दी फिर से यहां पर एक गोल आ गया था चेन्नई एफसी की तरफ से। सेकंड हाफ का भी भाई शुरुआत किया है चेन्नई एफसी ने, रहीम अली ने 49 मिनट पर एक गोल लगा दिया था और यहाँ पर टू टू स्कोर लाइन हो गया था। खेल बराबरी का चल रहा था, लेकिन उदेंद्र सिंह भाई सुपर सब की तरह यहाँ पर काम किया है। वो आते ही भाई 70 मिनट पर एक ज़बरदस्त गोल कर दिया और बेंगलुरु एफसी फिर से बढ़त बना लिया। उसके तुरंत बाद चार मिनट के बाद सेवेंटी फोर मिनट पर प्रतीक चौधरी ने भी एक गोल कन्वर्ट कर दिया था। सेट पीस से ये मौका बना था और रमिनेज ने उनको भाई बॉक्स के अंदर एकदम गोल लाइन से ठीक आगे ही उनको पास दिया था और प्रतीक ने उसको फिनिश किया है बहुत ही आसानी से। और यहाँ पर बेंगलुरु एफसी ने चार गोल लगाकर चेन्नई एफसी को हरा दिया है और इस सीजन का दूसरा जीत हासिल किया है। बहुत दिनों के बाद उनके मुंह पर भाई जीत लगा है आज। बहुत ही अच्छा खेल था, दोनों टीमों ने अच्छा खेला है, अपना दमखम दिखाया है, लेकिन भाई रिजल्ट यहाँ पर गया है बेंगलुरु एफसी के तरफ। तो चेन्नई एफसी को भी अच्छा अब करना पड़ेगा क्योंकि उनके लिए अब टफ हो जाएगा सीज़न, क्योंकि पॉइंट टेबल में बहुत ही दमदार कॉम्पिटिशन चल रहा है। अगर चेन्नई एफसी बेटर करना चाहता है तो उनको भाई मैच जीतना ही पड़ेगा आने वाले कुछ मैचों पे, उनको जीत चाहिए ही चाहिए। बेंगलुरु एफसी भी भाई कमबैक कर सकते हैं, उनके पास भी मौका है, लेकिन उनका जो अब जीत का सिलसिला स्टार्ट हुआ है उसको भी बरकरार रखना पड़ेगा उनको।
फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूं और भी बहुत सारा वीडियो मैं आपको देने वाला हूं। लगातार दो दिन अभी मैच नहीं है, इकतीस तारीख और एक जनवरी 2022 का दोनों दिन ही मैच नहीं है, दोनों दिन ही छुट्टी है। और इन दोनों दिनों में मैं आपको कुछ स्पेशल वीडियो देने की कोशिश करता हूं। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।